So hello guys, welcome to VVC channel. And आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसी रूमर के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा फैल रहा है एंड वो रूमर है डॉक्टर डूम के Antman and the quantum mania की मूवी में होने से। तो इससे पहले भी कुछ रूमर आए थे कि हमें Doctor Doom Black Panther Wakanda Forever में दिखने मिलने वाला है, जो कि प्रोबेबली उसके पोस्ट के सीन में हमें दिखाई देगा। बट अब ये भी रूमर आने लगे हैं कि हमें Antman and the quantum mania के पोस्ट क्रेडिट सीन में भी डॉक्टर डूम का कोई ना कोई रेफरेंस या तो हो सकता है फर्स्ट लुक देखने मिल ही जाए। एंड आई रूमर के हिसाब से जब Antman and the quantum mania में दिखने वाला कैंग एंड में क्वांटम रेल्म में फंस जाएगा तो वो डॉक्टर डूम की ही मदद लेगा। एंड पॉसिबिलिटी तो ये भी है कि हमें शायद फेज सिक्स एंड फेज सेवन में एक मेन विलन नहीं बल्कि दो दो मेन विलन देखने मिल सकते हैं, जो कि एक प्रोबेबली होगा प्राइम कैंग एंड दूसरा होगा डॉक्टर डूम। एंड वो बाद में मे बी कैंग को धोखा दे देगा एंड सीक्रेट वॉर्स के इवेंट को स्टार्ट कर देगा। एंड ये अब र्यूमर सही भी लग रहा है क्योंकि कैंग का कोई भी वेरिएंट्स किसी भी यूनिवर्स को कभी डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहता, क्योंकि वो लोग तो रूल करते हैं। एंड सीक्रेट वॉर्स की इवेंट को हमने पहले भी देखा है कॉमिक बुक में, क्योंकि उस इवेंट में सारे ही यूनिवर्सेस डिस्ट्रॉय होने लगते हैं एंड उसमें जो मेन विलन होता है ना वो डॉक्टर डूम होता है। एंड मे भी हमें फ्यूचर्स में डॉक्टर डूम के काफ़ी ज़्यादा रेफरेंस देखने मिले क्योंकि वो आगे जाकर मेन विलन होने वाला है। तो आपको क्या लगता है इसके बारे में प्लीज़ एक कमेंट बॉक्स में बता देना। एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इस वीडियो को भी लाइक कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी यू सून।